तो सोशल मीडिया पर इंडियास गोट टैलेंड के विजेताओं का दर्द जलका है जी हाँ बरस्ते पानी में मंत्री केतार कश्यप से मार्मिक अपील की है खुले आस्मान के नीचे कीचड में अमेरिका गोट टैलेंड जीतने कर रहे तैयारी बच्चों का दर्द सोशल मीडिया पर जम कर वारल हो रहा है वीडियो तो आपको बतादे बच्चों का दर्द अब सोशल मीडिया पर जम कर वारल हो रहा है सोशल मीडिया पर इंडियास गोट टैलेंड के विजेताओं का दर्द जलका है परस्ते पानी के नीचे मंतरी केदार कश्यप से अपील कर रहे हैं तैयारी जो कर रहे है वो दिखाने के अपील की जा रही है और आपको बदा दे अमारे काज गौट टालेंट में ये बच्छे जाना चाहते हैं जिसको लेकर ये अनुरोध कर रहे हैं मानी विदायक हमारे फ्री फ्री केदर कश्यप जी मैं मलखम की अंतर राश्ट्री की लाड़ी हूँ जिसमें हमारी अकदमी ने अब तक 500 से जादा पदक जीत चुके हैं हमें सरकार दौरा कोई भी स्वीदा नहीं मिल रही है हम बार बार लेटर लिखते हैं नीको को बिलाई को लेकिन हमारी बात नहीं सुनी जाती है बारिस में हमारे सारे मलखम ग्राउंड और धीग रहे हैं अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम मलखम आगे तक नहीं कर पाएंगे हमारी आपसे यहीं विर्टी है कि यहाँ पर इंडोर स्टेडियाम बना दिया जाए और आर्थिक सहायता दी जाए जिससे हम मलखम को अमेरिका वा उलम तिक तक ले जाएंगे तो नारणपूर से हमारे साथ ही इम्रान खान इस ख़वर पर जादा जानकारी के लिए जुड़ गए इम्रान जिस तरीके से तस्वीरे सामने आई हैं बच्चे मासूम है अपना दर्द जहलकारे कि दार कश्रप से विनुती कहले अनुरोत कहले कर रहे हैं मलखम की प्रैक करने वाले थें आज वो खोले आस्मान की नीचे प्रैक्टिस कर रहे हैं मलखम की समागरियों को बचाने की गहार लगा रहे हैं सरकारी मदद की गहार लगा रहे हैं आपको बता दें कि जो इंडियों गार टैलेंट में सीजन 10 कर जब खिताब जित कर लाउट रहते तो कर दो सुईधा के नाम पर उनको कुछ भी नहीं मिल रहा है यहां नराइंटपूर में ब्यस्पी का बड़ा ख़दान चल रहा है निको जैसवाल का ख़दान चल रहा है सियासर फंड की जो बात होती है इन लगातार ये पत्रचार कर रहे हैं कि उनको उस सियासर फंड से इ आना है तो उनको मदद करना पड़ेगा आपको बता दें कि अभुजमार के दुरस्ति शेतर के बच्चे हैं इसमें जो बच्ची है संताय संताय पोटाई जो अपील कर रही है और राष्टिय गोल्ड मेडलिस्ट खिला रही है अब तक राज्य और राष्टिये में 20 मेडल ब्राट कर चुकी है ऐसे जो बिहड़ों सो निकल कर जो आ रहे हैं बच्चे आज वो अपने दम पर प्रैक्स कर रहे हैं और 36 गड़ का नाम रौसन कर रहे हैं यह बड़ा चिंता कभी से हैं बड़ी चिंता का विशह है उमीद करते हैं आइस 24-7 पर एक खबर प्रसारत होन के बाद किदार कशब जल्दी इस खबर में संग्यान में आने के बाद कोई कदम उठाएंगे बच्चों के हित में कोई फैसला लेंगे बहुत बहुत शुक्रिया इमरान तमाम जानकारी देने के लिए